किनके इर्द गिर्द नहीं भटकती है Devi Laxmi, किनकी जेब से चिपकी रहती है दरिद्रता, किनकी जिंदगी में छाई रहती है मनहूसियत, किन गंदी आदतों से दरिद्र लक्ष्मी का होता है आगमन। देखिए सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार दर्शकों का स्वागत है Kavita RANA और मेरे साथ आचार्य Rakesh Chaturvedi ji. आपका स्वागत है सर।
सादर वंदन दर्शकों, हर हर महादेव, शिव शंभू। नमस्कार कविता जी, और कोटिशः धन्यवाद इस दिव्य मंच पर आमंत्रण देने के लिए।
जी। दिवाली के इस उपलक्ष्य में आज आपका ये जानना जरूरी है कि वो कौन से ऐसे लोग होते हैं जिनकी ज़िंदगी में पैसे का ठहराव नहीं होता, यानी कि लक्ष्मी का ठहराव नहीं होता। मेहनत तो खूब करते हैं, कमाते भी खूब हैं, लेकिन लक्ष्मी उनके हाथ में टिकती नहीं है। किन आदतों की वजह से लक्ष्मी का आगमन आपकी ज़िंदगी में नहीं रहता या फिर दरिद्र लक्ष्मी का ग्रहण आपकी ज़िंदगी में बना रहता है, इसी पर आज हम चर्चा करेंगे और इसमें चाणक्य नीति क्या कहती है इसको भी हम समझेंगे चतुर्वेदी जी से। तो दिवाली का मौका है, खुशियों का पर्व है और सबसे बड़ी बात है कि दिवाली को हम धनधान्य से भी जोड़ते हैं।
जी
तो इस उपलक्ष्य में आपसे जानना चाहूँगी कि किन लोगों से लक्ष्मी सदैव रूठी रहती है।
देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न है कविता जी, और मैं ऐसे मंच से ऐसे विषय को जब आप लोग उठाते हैं तो मैं सनातन के एक सेवक के रूप में मैं धन्यवाद करता हूं हमेशा।
हम्म।
उसका कारण है कि दीपावली को महालक्ष्मी पूजन के लिए जाना जाता है और यह एक दिन का उत्सव नहीं है। दीपावली उत्सव जो है पाँच दिवसीय है, ठीक है।
हम्म। जी।
भाई दूज के साथ इसका समापन होता है, क्योंकि उसी दिन यम के एक पवित्र रिश्ते का, यम और यमुना के पवित्र रिश्ते के साथ इसका जो है समापन किया जाता है। लेकिन हम सब जानते हैं कि जब अष्टलक्ष्मी आती हैं, उनके साथ साथ अलक्ष्मी का यानी दरिद्रता का दरिद्रता का भी प्रभाव रहता है। जब भी हम कोई पूजन करते हैं, जब भी हम कोई यज्ञ करते हैं, तो वहाँ पर सकारात्मक शक्तियों के साथ साथ नकारात्मक शक्तियाँ भी होती हैं।
जी।
तो ऐसी अवस्था में चाणक्य नीति हो या फिर हमारे सनातन शास्त्र में कुछ जो वैदिक परंपराओं में जो चर्चा होती है, उन सभी के अनुसार विशेष करके अगर सबसे पहले स्थान पर देखा जाए तो हद से ज़्यादा आलस्य या फिर अनिद्रा का शिकार रहने वाले। अब यहाँ पर कुछ लोग कहते हैं, उदाहरण देते हैं कविता जी, कि वो तो इतने बड़े व्यवसायी हैं और ग्यारह बजे सोकर उठते हैं।
जी।
तो आप ये भी देखिए कि वह रात में एक बजे तक अपने व्यवसाय से संबंधित कार्य भी करते हैं, ठीक है।
हम्म।
वह निशिता काल तक यानी मध्य रात्रि तक वो अपने कार्य कर रहे हैं। तो ऐसी अवस्था में उनका जो शयन काल है या निद्रा काल है वह आपकी तुलना में कम ही है। उनका शयन काल देखेंगे तो सामान्य जीवन में जितना लोग सो रहे हैं उससे कम ही निकलेगा। तो ऐसी अवस्था में अगर आप जो है हद से ज़्यादा निद्रा से ग्रसित हैं, आलस्य से ग्रसित हैं, जल्दी सो जाते हैं फिर भी सूर्योदय के बाद उठने का नियम बना रखे हैं आप, और साथ ही साथ आप दिन में भी शयन कर लेते हैं।
जी। जी।
कुछ लोगों की आदत है, कुछ लोगों को देखा होगा शायद आपने अपने ऑफिस कार्यालय में भी, कविता जी अगर ध्यान देंगी इसके बाद, तो कुछ लोग तो अपनी सीट पर बैठे बैठे भी सो लेते हैं, झपकियाँ ले लेते हैं।
हम्म। झपकियाँ ले लेते हैं।
तो अगर आप हद से ज़्यादा निद्रा के शिकार हो रहे हैं या निद्रा आपकी आंखों में हमेशा प्रभाव लेकर रही है, तो इसका अभिप्राय है कि आप कभी उस सक्सेस को नहीं पाएंगे या उस चलित लक्ष्मी की स्थिरता नहीं पाएंगे जो कि हमारे हमारे जीवन में राज वैभव सुख प्रदान करती हैं।
हम्म।
तो ऐसी अवस्था में हद से ज़्यादा निद्रा लेना यह आपके लिए अलक्ष्मी का संकेत है, यानी कि दरिद्रता का संकेत भी देता है।
जी।
कविता जी
चलिए, तो ये आपने एक आदत बताई है कि आपको हद से ज़्यादा अगर आप सोते हैं तो कहीं ना कहीं लक्ष्मी को आप गंवाते हैं।
जी।
इसके अलावा वो लोग जिनसे लक्ष्मी रूठी रहती है, या फिर यूँ कहें कि दूसरी आदत।
देखिए, दूसरी आदत में विशेष रूप से लिया जाएगा जो अपने खास करके इसको तो इसमें कुछ लोग विषय भ्रांति लेंगे, लेकिन कविता जी एक बहुत बड़ा विषय आता है कि अपने शारीरिक स्वच्छता या सौंदर्यता का प्रभाव, कि अक्सर आपने देखा होगा, खास करके यह हम भारतवर्ष की गृहिणियों के लिए ज़्यादा हम बोल रहे हैं कि घर में वह एकदम से एक बिखरे हुए हालात में रहते हैं, यानी कि अपने सौंदर्य पर ध्यान ना दे करके, अपने श्रृंगार पर ध्यान ना दे करके वह एक अलग बिखरा हुआ स्वरूप बना करके अगर रहती हैं तो वह नीरस भावना को जन्म देता है, यानी कि नकारात्मकता को जन्म देता है।
हम्म। हम्म।
अगर आप प्रातः काल उठ करके स्नान इत्यादि के बाद अपने श्रृंगार करके सुसज्जित होकर नहीं रहती हैं, या फिर पुरुष विशेष करके अगर वह समय के साथ निद्रा लेकर के स्नान इत्यादि करके स्वच्छ कपड़ों में नहीं रह रहे हैं, कुछ लोगों को हमने देखा है कि घर में नंगे ही बैठे रहेंगे, बिस्तर पर हमेशा वैसे बैठे रहेंगे, तो ऐसी अवस्था में अगर आप अपने एक रूप को सुसज्जित करके नहीं रह रहे हैं, यानी कि अपनी शारीरिक आभा को सकारात्मकता नहीं दे रहे हैं, तो ऐसी अवस्था में विशेष रूप से लक्ष्मी रुष्ट होती हैं और उस घर में व्यर्थ व्यय आता है और उस घर में कभी भी लक्ष्मी की स्थिरता कविता जी नहीं रहती है।
जी। हम्म। बिल्कुल, और इसी के चलते इसी कड़ी में अब हम उस आदतों के बारे में बात करेंगे जिनसे लक्ष्मी हमेशा दूर रहती है। तीसरी आदत।
देखिए, तीसरी आदत एक बहुत विशेष परंपरा के अंदर हमारे वैदिक परंपरा में इसका बड़ा वर्णन आता है कि अगर आप विशेष रूप से नित्य आपके घर में, यह हमारे शास्त्रों में भी जिक्र इसका मिलता है कविता जी कि अगर हम जो प्रातःकालीन, सबसे आजकल तो शहरी कल्चर में आप देखेंगे कि लोगों को बेड टी लेने की आदत पड़ गई, यानी कि बेड से उठे तो उनको चाय चाहिए।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन हमारे सनातन शास्त्र में प्रथम आहार जो दातून को संज्ञा दिया गया था, तो आज के समय में कोई दातून नहीं करता है, ब्रश की परंपरा है, टूथब्रश की परंपरा है, लेकिन वह भी नियमतः सत्य है। अगर आप अपने मुख को स्वच्छ करके और पहला जो जो विशेष करके चाहे वह पेय पदार्थ हो, चाहे वह कोई भी आप फूड प्रोडक्ट ले रहे हैं, अगर आप कुछ भी ग्रहण कर रहे हैं अपने मुख की स्वच्छता किए बिना कर रहे हैं, तो ऐसी अवस्था में लक्ष्मी रुष्ट होती हैं। और एक चीज़ और बता दें कि ऐसी प्रवृत्ति के जो लोग हैं उनको आप देखेंगे कि उनकी वाणी एकदम से हार्श होती रहेगी, उनके रिश्ते भी प्रभावित होते हैं और लक्ष्मी तो वहाँ पर टिकती ही नहीं है।
जी।
तो यह विशेष रूप से अगर आ भी रहा होगा उनके पास कुछ पुराने प्रारब्ध कर्म उनके अच्छे होंगे कि सोर्स ऑफ इनकम जनरेट हुई होगी, लेकिन आप देखेंगे कि वह हमेशा ही तबाह रहेंगे, लाखों की कमाई होते हुए भी लाखों में कर्ज लेकर के वो पड़े रहेंगे और मानसिक तनाव के शिकार रहेंगे।
हम्म। बिल्कुल।
कविता जी
यानी कि आपकी जो शारीरिक स्वच्छता है वो भी बहुत मायने रखती है अगर आपको अपने जीवन में लक्ष्मी चाहिए। और इसी के साथ और आदतें जो आपको लगता है।
बिल्कुल। देखिए, विशेष करके यहाँ पर एक अंतिम और बहुत प्रमुख आदतों के लिए मैं बताऊंगा।
हम्म।
ये हमें लगता है कि हम हर किसी के जीवन में आना चाहिए और इस परंपरा को या इस गलतियों को हमें सुधार करना चाहिए।
हम्म।
कहीं भी आप शास्त्र में देखेंगे कविता जी, गुरु को पूर्णता का प्रतीक माना गया है।
जी।
कहते हैं कि गुरु या चंद्रमा जिसकी कुंडली में बलवान हो उसको किसी भी ग्रह से डरने की जरूरत नहीं है।
हम्म।
कहते हैं चंद्रमा अगर बली होकर बैठ जाए लग्न भाव में, भाग्य भाव में या फिर दशम भाव में, तो ना चाहते हुए भी उसको राजा बना देता है।
जी।
इसी प्रकार से गुरु की शुभता है। अगर गुरु को पीड़ा मिल रही है, और गुरु को पीड़ा कैसे मिलती है? गुरु साक्षात आपके वस्त्र में आते हैं।
हम्म।
आपका विशेष करके वस्त्र कहीं भी कटा फटा हुआ नहीं रहना चाहिए।
जी।
आजकल ट्रेंड है लोग फटी हुई जीन्स पहन करके घूम रहे हैं।
हम्म।
इससे दो हानि होती है कविता जी। पहला कि यहाँ पर अगर आप कटा हुआ फटा हुआ वस्त्र या अंडरगारमेंट्स पहन रहे हैं तो ऐसी अवस्था में लक्ष्मी तो रुष्ट होती हैं। लक्ष्मी के आठ स्वरूप हैं, अष्ट लक्ष्मी के साथ उनको मनाया जाता है।
हम्म।
तो ऐसी अवस्था में घर परिवार कुटुंब पीड़ा भी उसको मिलती है, यानी कि उसका वैवाहिक जीवन भी पीड़ित होता है, चाहे वह स्त्री हो चाहे पुरुष।
जी।
तो अगर कहीं भी कट लग गया हो, फट गया हो, और अगर वह अभी लगता है आपको पहननी होगी तो उसको आप सिलवा करके उसको प्रॉपर सुरक्षित करके तभी वस्त्र को पहने। कटे हुए फटे हुए वस्त्र को शरीर पर नहीं डालना चाहिए।
यह विशेष रूप से आपको ध्यान देना चाहिए kavita जी।
बिल्कुल। और देखिए इस वीडियो के पीछे का हमारा लक्ष्य सिर्फ ये आपको समझाना है कि देखिए दिवाली के मौके पर हम अपने इर्द गिर्द की सफाई तो करते हैं, लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है कि हम अपने अंदर की सफाई, हमारी जो शारीरिक सफाई है, जो हमारी जो गंदी आदतें हैं, उन्हें हम किस प्रकार से अगर त्यागेंगे तभी हम अपने जीवन में लक्ष्मी को ला पाएंगे।
बिल्कुल।
तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप लोगों के लिए कितना उपयोगी साबित होगा, इस पर भी कमेंट करके बताएगा ज़रूर। और मुझे और चतुर्वेदी जी को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।
नमस्कार।